लेजेंड ऑफ फॉल यह उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई film one of the greatest फिल्मों के लिस्ट में गिनी जाती है। मेरा पर्सनली यह मानना है कि जो फिल्में नॉवेल पर बेस होती है, वो यकीनन बहुत अच्छी फिल्में होती है और यह फिल्म भी जिम हैरिसन के एक फेमस नॉवेल पर बेस है। तो चलिए फिल्म के एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ते हैं। फिल्म शुरू होती है और हमें 1913 का मोंटाना दिखाया जाता है, जहां एक रेड इंडियन आदमी जिसका नाम वन स्टेप होता है, वो हमें फिल्म की स्टोरी नैरेट करते हुए लेजेंड का असली मतलब बताते हुए कहता है कि जिस आदमी को अपनी इनर वॉइस क्लियरली सुनाई देती है और वो उस वॉइस को फॉलो करते हुए अपना जीवन जीता है, ऐसे लोग एक तो पागल हो जाते हैं या फिर एक लेजेंड बनते हैं। फिर वो आगे कर्नल लुडलो के फैमिली की कहानी बताने लगता है। कर्नल लुडलो जब अमेरिकी सरकार के लिए वहाँ के नेटिव अमेरिकन के खिलाफ लड़ रहे होते हैं, तब वे उन नेटिव अमेरिकन को हरा देते हैं और जंग जीत जाते हैं। पर जब वे नेटिव अमेरिकन वहाँ से अपनी ज़मीनी छोड़कर चले जा रहे होते हैं, तब यह देख कर्नल बहुत दुखी होते हैं और उन्हें यह एहसास होता है कि अमेरिकी सरकार ने नेटिव अमेरिकन लोगों के साथ अन्याय किया और अब वे इस तरह का काम और नहीं करना चाहते थे, इसलिए वे अपनी ड्यूटी छोड़कर अपना अलग रास्ता चुनते हैं और वे अपनी फैमिली को लेकर मोंटाना के पहाड़ियों में अकेले रहने चले जाते हैं। कर्नल विलियम लुडलो की फैमिली में उनके तीन बेटे अल्फ्रेड, ट्रिस्टन और छोटा सैमुअल, कर्नल का एक पुराना क्री फ्रेंड वन स्टेप, कर्नल के साथ काम कर रहा डेकर, उसकी पत्नी पेट और उनकी हाफ ब्लड बेटी इजाबेल रहते हैं। कर्नल की पत्नी इजाबेल मोंटाना के विंटर का हार्श मौसम सह नहीं पाती, इसलिए वो ईस्ट कोस्ट रहने चली जाती है और कभी भी वापस नहीं आती। हालांकि उनका बड़ा बेटा अल्फ्रेड अपनी माँ से लेटर के जरिए खूब सारी बातें करता रहता था, पर इजाबेल उन्हें छोड़कर चली गई, इसलिए नाराज होकर ट्रिस्टन ने उनके बारे में कभी भी न बोलने की कसम खाई और वो कभी भी अपनी माँ को लेटर नहीं लिखता था। ट्रिस्टन तो था एक वाइट अमेरिकन, पर वो वन स्टेप के बहुत क्लोज होता है। वो उन नेटिव लोगों की भाषा भी बोलना सीख चुका था और उसकी जिंदगी बहुत ज़्यादा नेचर से जुड़ी हुई थी। उसे इसी तरह आज़ाद रहना पसंद था। आगे विलियम लुडलो को उसकी वाइफ इजाबेल लेटर में बताती है कि उनका छोटा बेटा सैमुअल हार्वर्ड में सुजैन नाम के लड़की के प्यार में पड़ गया है और उन दोनों ने एंगेजमेंट भी कर ली है। जल्द ही वो उसे मोंटाना कर्नल और अपने भाइयों से मिलवाने ला रहा है। आगे कुछ दिनों बाद जब रेलवे स्टेशन पर अल्फ्रेड और विलियम सैमुअल और सुजैन को रिसीव करने जाते हैं, तब अल्फ्रेड सुजैन को देखते ही उसके प्यार में पड़ जाता है। फिर सैमुअल के ट्रिस्टन के बारे में पूछने पर अल्फ्रेड बताता है कि तुम तो जानते ही हो कि उसका कोई आता पता नहीं होता। होगा यही कहीं। तभी हमें दूर से ट्रिस्टन एक शिकार करके घोड़े पर आ रहा दिखाई देता है। पास आने के बाद वो अपने छोटे भाई सैमुअल से मिलता है और सुजैन का वेलकम करता है। तब सुजैन देखती है कि ट्रिस्टन के कपड़े गंदे हैं और उसके शरीर से बदबू आ रही है और उसे शिकार करते वक्त चोट भी आई थी। फिर भी वो ट्रिस्टन के आज़ाद और वाइल्ड लाइफ से इम्प्रेस होती है। आगे सुजैन मोंटेना में अच्छे से घुलने मिलने लगती है। इतनी खूबसूरत लड़की और उसकी एनर्जी उन तीनों भाइयों ने देखी नहीं होती है, इसलिए अल्फ्रेड और ट्रिस्टन दोनों धीरे धीरे उसके प्यार में पड़ जाते हैं। फिर ट्रिस्टन एक जंगली घोड़े को पकड़ता है और उसे सवारी के लिए ट्रेन करता है। सब कहते हैं कि ट्रिस्टन उस जंगली घोड़े को पालतू नहीं बना सकता, पर उसकी जिद और हिम्मत देखकर सुजैन काफ़ी इम्प्रेस होती है और धीरे धीरे उससे प्यार करने लगती है और ट्रिस्टन को भी कहीं ना कहीं सुजैन अच्छी लगने लगी थी। आगे जब सैमुअल को पता चलता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया है, तब वो जर्मनी के खिलाफ लड़ने के लिए कनाडा के आर्मी में शामिल होना चाहता है। यह अपने पिता को बताता है, पर इस पर कर्नल उसे जाने नहीं देते, क्योंकि उन्हें पता होता है कि जंग में कुछ भी नहीं मिलता, बल्कि हम अपनों को खो देते हैं। फिर भी सैमुअल और अल्फ्रेड दोनों जंग में जाएंगे ऐसा अपने पिता को बताते हैं। यह सुन सुजैन भी सैमुअल से नाराज होती है, क्योंकि उसे लगा था कि अब वो सैमुअल से शादी करेगी, पर सैमुअल तो जंग पर जाने की बात कर रहा होता है। हालांकि ट्रिस्टन को इस जंग से कोई मतलब नहीं होता है और वो जाना भी नहीं चाहता है। आगे सुजैन ट्रिस्टन के पास आकर रोती हुई उसे कहती है कि मैं सैमुअल को बहुत प्यार करती हूँ और मैं उसे जंग में खोना नहीं चाहती, प्लीज़ तुम उसे जंग पर न जाने के लिए मनाओ। फिर ट्रिस्टन उसे प्रॉमिस करता है कि वो भी जंग में जाएगा और अपने छोटे भाई सैमुअल का ख्याल रखेगा और उसे सही सलामत वापस लेकर आएगा। और जब वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब होते हैं और दोनों को कहीं ना कहीं पता होता है कि उन दोनों में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स है, तभी दरवाजे में अल्फ्रेड आता है और ट्रिस्टन की तरफ गुस्से से देखता है और चला जाता है। फिर कर्नल अपनी वाइफ इजाबेल को लेटर लिखकर बताता है कि आज हमारे तीनों बेटे इंग्लैंड की मदद करने जंग पर जा रहे हैं, जिस देश को उन्होंने कभी नहीं देखा। मैंने हमेशा अपने बेटों को वॉर की मैडनेस से बचा कर रखा और अब वे खुद उसे ढूंढते हुए वहां जा रहे हैं। फिर जाते हुए घर के सब लोग तीनों से मिलते हैं और अलविदा कहते हैं। फिर कर्नल बाहर आकर अपने एक एक बेटे को अपने पास बुलाकर उसे अलविदा कहते हैं।
और आखिर में ट्रिस्टन को अपने पास बुलाकर उसे कहते हैं कि सैमुअल का ख्याल रखना। फिर ट्रिस्टन अपने पिता को भी वादा करता है कि वो सैमुअल को सही सलामत वापस लेकर आएगा और फिर तीनों जंग के लिए निकलते हैं। आगे कर्नल और सुजैन दोनों रात में खामोशी से खाना खा रहे होते हैं। तब उन्हें अपने किचन से सर्वेंट डेकर और उसके पत्नी के खाना खाते हुए हंसने की आवाज़ आती है। तब कर्नल सुजैन का अकेलापन दूर करने के लिए उन्हें ज्वाइन करता है और उस सर्वेंट की बेटी इजाबेल को कर्नल खुद पढ़ाएँगे ऐसा कहते हैं और इस पर सुजैन भी उन्हें हेल्प करेगी ऐसा कहती है। इस पर उसकी माँ पूछती है कि वो पढ़कर क्या करेगी। तब कर्नल बोलते हैं कि वो एक रिच और समझदार औरत बनेगी। इससे हमें पता चलता है कि कर्नल की सोच कितनी अच्छी होती है। दूसरी तरफ जंग का माहौल दिखाया जाता है। हालाँकि ट्रिस्टन और सैमुअल दोनों अलग अलग बटालियन में होते हैं, पर ट्रिस्टन हमेशा सैमुअल के पास रहता था और उसे बचाता है। एक दिन अल्फ्रेड के पैर में गोली लगने के कारण वो हॉस्पिटल में होता है। तब उसे ट्रिस्टन मिलने जाता है और अल्फ्रेड जब सैमुअल कहाँ है यह पूछता है तो बताता है कि वो अपने ऑफिसर से मिलने गया है। यहाँ अल्फ्रेड उसे बताता है कि उसे अब घर भेज रहे हैं। इस पर ट्रिस्टन अल्फ्रेड के लिए खुश होता है क्योंकि उसके लिए इस जंग के कोई मायने नहीं होते। तभी एक सोल्जर वहाँ आकर ट्रिस्टन को बताता है कि ऑफिसर ने सैमुअल को किसी और सोल्जर के बदले आगे के मोर्चे पर भेजा है। तब ट्रिस्टन वहाँ से जल्दी निकलता है, पर जब तक वो सैमुअल के पास पहुँचता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। जहरीली गैस से सैमुअल अंधा हो चुका होता है, जिसकी वजह से वो नुकीली तारों में फंस जाता है। तभी कुछ सोल्जर ट्रिस्टन के सामने सैमुअल के शरीर पर खूब सारी गोलियाँ चलाते हैं और सैमुअल मारा जाता है। फिर ट्रिस्टन सैमुअल का दिल निकालकर अल्फ्रेड के हाथों अपने घर भेजता है ताकि उसे अपने घर के पास दफन किया जाए। और वो जंग खत्म होने के बावजूद भी कुछ दिन घर नहीं आता, क्योंकि वो अब अपने पिता और सुजन से नजरें नहीं मिला सकता, क्योंकि उसने उनसे किया हुआ वादा पूरा नहीं किया था और वो सैमुअल के मौत के लिए खुद को दोषी मानता है। आगे बहुत दिन इंतजार करने के बाद भी ट्रिस्टन नहीं आता और अल्फ्रेड को सुजैन का अकेलापन देखा नहीं जाता। फिर एक दिन सैमुअल के ग्रेव के पास अल्फ्रेड सुजैन को बताता है कि वो उससे प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है और हम एक अच्छी लाइफ जी सकते हैं। इस पर सुजैन उसे कहती है कि मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हें खुशी दे पाऊँगी और फिर वो अल्फ्रेड से शादी के लिए मना करती है। आखिर बहुत दिनों बाद एक दिन ट्रिस्टन वापस आता है और सैमुअल के कब्र पर जाकर रोता है, क्योंकि उसे गिल्ट होता है कि वो सैमुअल को वॉर में नहीं बचा सका। तब वह सुजैन आती है, तब ट्रिस्टन उसके गले मिलकर उससे माफी माँगता है। फिर धीरे धीरे ट्रिस्टन और सुजैन में नजदीकियां बढ़ जाती है और वे दोनों इंटीमेट होते हैं। कुछ दिनों बाद जब अल्फ्रेड को इसके बारे में पता चलता है तब वो ट्रिस्टन को कहता है कि सैमुअल मरने के बाद तुम्हारा रास्ता कितना आसान हो गया है। यह सुनने पर ट्रिस्टन अल्फ्रेड पर गुस्सा होता है। तब अल्फ्रेड उसे कहता है कि तुम्हें पता है कि तुम कभी भी उसे खुश नहीं रख सकते। फिर ट्रिस्टन कहता है कि मैं कोशिश करूँगा। आगे रात में अल्फ्रेड सुजैन से कहता है कि वो कल यहाँ से दूर हेलेना सिटी में रहने जा रहा है। फिर वो सुजैन को बताता है कि वो सुजैन और ट्रिस्टन दोनों को आगे के लाइफ के लिए ऑल द बेस्ट कहता है। हालाँकि सुजैन को भी अल्फ्रेड के लिए बुरा लगता है, पर वो भी क्या करती, उसे अल्फ्रेड के लिए कोई फीलिंग्स नहीं होती है। और फिर दूसरे दिन अपने पिता से मिलकर अल्फ्रेड चला जाता है और कुछ ही दिनों में वो एक अच्छा कैटल और ग्रेन ब्रोकर बन जाता है। दूसरी तरफ ट्रिस्टन और सुजैन यहाँ अच्छे से रह रहे होते हैं। तभी एक दिन ट्रिस्टन एक बछड़े की आवाज़ सुनता है और तब वहाँ जाकर वो देखता है कि ठीक उसकी भाई सैमुअल की तरह ही वो बछड़ा कंपाउंड की नुकीली तारों में फंस गया है और वो बहुत पेन से गुजर रहा है। ट्रिस्टन उसे बचाने की कोशिश तो करता है, पर उसे पता होता है कि वो अब उसे नहीं बचा सकता, इसलिए ट्रिस्टन उस बछड़े को गोली मारकर उसे उस पेन से मुक्त कर देता है। दूसरी तरफ ट्रिस्टन और सुजैन यहाँ अच्छे से रह रहे होते हैं। आगे एक जगह सुजैन ट्रिस्टन को कहती है कि जब हमें बेटा होगा हम उसका नाम सैमुअल रखेंगे और लड़की हुई तो उसका नाम इजाबेल रखेंगे, पर इस पर ट्रिस्टन कुछ भी नहीं बोलता। आगे हम देखते हैं कि ट्रिस्टन सैमुअल के मौत के ट्रॉमा से उबर नहीं पाता और वो अल्फ्रेड को मोंटाना छोड़कर हेलेना सिटी जाने के लिए भी खुद को जिम्मेदार मानता है। इसलिए एक दिन वो कई सालों के लिए मोंटाना छोड़कर जाने का डिसाइड करता है। तब सुजैन उसे बहुत रोकने की कोशिश करती है, पर ट्रिस्टन नहीं मानता। फिर सुजैन उसे अपने तरफ देखने के लिए कहती है और कहती है कि चाहे कितना भी वक्त क्यों ना लगे, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगी और मैं अपनी पूरी ज़िंदगी तुम्हारा इंतज़ार करने के लिए तैयार हूँ। और फिर वो वहाँ से रोती हुई चली जाती है। फिर सुजैन उसे कई लेटर लिखती है, पर ट्रिस्टन उसे लेटर का कोई जवाब नहीं देता। और फिर कुछ सालों बाद एक दिन ट्रिस्टन सुजैन को एक लेटर लिखकर बताता है कि हमारे बीच जो प्यार था वो खत्म हो चुका है, जैसे मेरे अंदर का ट्रिस्टन, तुम किसी और से शादी कर लो। यह सुनकर सुजैन बहुत दुखी होती है। आगे एक दिन अल्फ्रेड अपने कुछ बिजनेसमैन दोस्तों के साथ मोंटाना अपने घर आता है। तब वो अपने पिता से कहता है कि वो United States of Congress office शुरू करके पॉलिटिक्स में जाना चाहता है। कर्नल की राय सरकार के लिए कुछ अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उन्होंने सरकार के लिए फौज में काम किया था। तब अमेरिकन गवर्नमेंट ने लोकल इंडियन लोगों के गांव के गांव उजाड़ दिए थे और उनका कत्लेआम किया था, इसलिए वो अपने बेटे से सहमत नहीं होते हैं।
और कहते हैं कि तुम अब जिन्हें दोस्त कह रहे हो वो बस तुम्हारे साथ अपने मतलब के लिए है। यह सुन अल्फ्रेड नाराज होता है और कहता है कि आपको लगता है कि गवर्नमेंट अच्छी नहीं है तो मैं आपका बेटा होने के नाते यह मेरा कर्तव्य है कि मैं गवर्नमेंट में विजडम और ह्यूमैनिटी लाऊं। और फिर जब अल्फ्रेड वहाँ से जा रहा होता है तब वो सुजैन को देखता है, तब उसे पता चलता है कि ट्रिस्टन ने उसे छोड़ दिया है। तब वो सुजैन को कहता है कि तुम एक अच्छी लाइफ डिजर्व करती हो और मैं अभी भी तुमसे प्यार करता हूँ। यह कहकर वो चला जाता है। उस रात कर्नल को पैरालिसिस का दौरा पड़ता है, जिसके कारण वो एक साइड से अपाहिज हो जाते हैं, उनके बोलने की क्षमता चली जाती है। ऐसे ही कुछ साल बीत जाने के बाद एक दिन ट्रिस्टन वापस आता है और अपने साथ बहुत सारे जंगली घोड़े लेकर आता है। और फिर वो जब अपने पिता को इस हालत में देखता है तब दुखी होता है। तब उसके पिता कर्नल अपने गले में लटके हुए स्लेट पर लिखकर ट्रिस्टन को बताते हैं कि वो खुश है कि उनका बेटा वापस आया। फिर जब ट्रिस्टन सुजैन के बारे में पूछता है तब उसे पता चलता है कि सुजैन और अल्फ्रेड ने शादी कर ली है। यह सुनकर थोड़ी देर के लिए ट्रिस्टन दुखी होता है। फिर दूसरे दिन वो सिटी में अपने भाई अल्फ्रेड के घर सुजैन से मिलने जाता है। वो दूर से ही सुजैन को देखता है और जब सुजैन उसे देखती है तब वो पास जाकर उसे मिलता है। आखिर में जब वो वहाँ से जाने लगता है तब सुजैन उसे कहती है कि क्या तुम्हें अल्फ्रेड से नहीं मिलना है? तब वो कहता है कि नहीं, पर तुम उसे मेरा हेलो और कॉन्ग्रेचुलेशन कहना। और फिर वो वहाँ से चला जाता है। आगे घर जाने के बाद वो डेकर की बेटी छोटी इजाबेल से मिलता है। वो अब बहुत बड़ी हो गई थी। वो उसके आंखों में उसके लिए प्यार देखता है। फिर दोनों शादी कर लेते हैं। हालांकि दोनों के उम्र में बहुत अंतर था। यह बात एक दिन अल्फ्रेड सुजैन को बताता है। तब सुजैन बहुत दुखी होती है। तब अल्फ्रेड को भी कहीं ना कहीं पता होता है कि सुजैन अभी भी ट्रिस्टन से प्यार करती है। आगे एक दिन ट्रिस्टन को अल्फ्रेड के दोस्त केनेथ और थॉमस, जो एक कैपिटलिस्ट बिजनेसमैन होते हैं, जो मोनोपोली करके वेरेडिक्ट एक्ट पास करने में उनका सहयोग होता है, जिसके चलते अमेरिका में शराब बेचने पर पाबंदी लगाई थी और कुछ चुनिंदा लोग ही लाइसेंस लेकर शराब बेच सकते थे। वे दोनों ट्रिस्टन को इलीगली शराब बेचने पर उसे वार्निंग देते हैं और कहते हैं कि अभी तक तुम बस अपने भाई अल्फ्रेड के कारण जिंदा हो, नहीं तो हम तुम्हें कब का मार देते। और फिर वो ट्रिस्टन को आखिरी बार छोड़ देते हैं।
आगे कुछ सालों बाद एक दिन सिटी में अल्फ्रेड और सुजैन ट्रिस्टन के फैमिली को देखते हैं। फिर दोनों मिलते हैं। तब सुजैन छोटे सैमुअल को देखती है, जिसका नाम उसके मंगेतर सैमुअल पर रखा था। तब सैमुअल उसे कहता है कि क्या आप हमसे मिलने मोंटेना आएगी? तब वो दुखी होती है और उसके आंखों में आंसू होते हैं। यह ट्रिस्टन भी देखता है। फिर एक स्पीच के लिए अल्फ्रेड और सुजैन चले जाते हैं। फिर वो एक जगह शराब का बॉक्स देता है जिसे केनथ देख लेता है। फिर आगे रास्ते में वे ट्रिस्टन को पकड़ते हैं और तब गलती से एक गोली इजाबेल को लगती है और वो वही मर जाती है। और फिर वे लोग ट्रिस्टन को भी बहुत मारते हैं और फिर उस शराब को लेकर चले जाते हैं। आगे ट्रिस्टन इजाबेल को सैमुअल के पास दफन कर देता है। आगे जब अल्फ्रेड को इसके बारे में पता चलता है तब वो उनसे मिलने आता है, पर उसके पिता कर्नल उससे नहीं मिलते। उसके बाद अल्फ्रेड ट्रिस्टन को कहता है कि तुमने जिस पुलिस वाले को मारा वो बहुत क्रिटिकल है और इसके लिए तुम्हें तीस दिनों तक जेल में रहना होगा और फिर आगे मैं तुम्हें बाहर निकालने का इंतजाम किया है। आगे एक दिन सुजैन जेल में ट्रिस्टन से मिलने आती है और उसे इजाबेल के मरने पर दुख हुआ ऐसा बताती है और ट्रिस्टन को गले लगाती है और उसे कन्फेस करती है कि मैं बहुत बुरी और सेल्फिश हूँ। मैं मन ही मन चाहती थी कि जंग में सैमुअल मर जाए और अब तुम्हारी बीवी इजाबेल भी। इस पर ट्रिस्टन उसे कहता है कि उन दोनों के मरने में तुम्हारा कोई हाथ नहीं है और फिर ट्रिस्टन उसे वापस कर अल्फ्रेड के पास जाने के लिए कहता है। फिर सुजैन दुखी होकर घर चली जाती है और अपने बेड पर लेटी हुई रोती है। उसे पता था कि वो अब ट्रिस्टन को कभी भी पा नहीं सकती और वो अल्फ्रेड के साथ भी खुश नहीं रह सकती। इसलिए एक दिन सुजैन खुद को गोली मारकर अपनी जान ले लेती है। यह बात ट्रिस्टन को अल्फ्रेड लेटर लिखकर बताता है और फिर बताता है कि तुमने उसे जीत लिया, मैं उसे मोंटेना लेकर आ रहा हूँ। फिर सुजैन को भी वो लोग सैमुअल और इजाबेल के पास दफन कर देते हैं। फिर अल्फ्रेड ट्रिस्टन को कहता है कि मैंने सभी नियमों का पालन किया, सबकी केयर की और तुमने किसी भी नियमों का पालन नहीं किया और ना ही किसी की सुनी, फिर भी सभी लोग तुम्हें चाहते थे, सैमुअल, उसके पिता और खुद उसकी बीवी सुजैन। फिर अल्फ्रेड ट्रिस्टन को कहता है कि मैं अपने बीवी के साथ कुछ टाइम अकेला रहना चाहता हूँ। ट्रिस्टन अपने बड़े भाई अल्फ्रेड की रिस्पेक्ट करते हुए वहाँ से चला जाता है। कुछ दिनों बाद ट्रिस्टन फिर एक बार अपने घर से दूर जाने के लिए निकलता है। बाहर आने के बाद देखता है कि केनेथ और दो पुलिस उसके घर के बाहर होते हैं और अब वे ट्रिस्टन को अरेस्ट करने नहीं बल्कि मारने आए होते हैं। तब कर्नल बाहर आकर उन पर गोलियां चलाता है और जब आखिरी पुलिस वाला ट्रिस्टन पर गोली चलाने ही वाला होता है तब दूर से अल्फ्रेड उस पुलिस वाले को गोली मारकर मार डालता है और अपने पिता और ट्रिस्टन को बचाता है। फिर आखिर में कर्नल अपने बड़े बेटे अल्फ्रेड को गले लगाता है, जिन्होंने अल्फ्रेड से तब से ठीक बात नहीं की थी जब अल्फ्रेड ने उन्हें पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का बताया था। जब अल्फ्रेड अपने पिता के गले लगता है तब उसके आंखों में आंसू होते हैं। उसके बाद ट्रिस्टन अपने भाई अल्फ्रेड को अपने बच्चों की जिम्मेदारी छोड़कर हमेशा के लिए मोंटेना छोड़ देता है। उसके बाद हमें वन स्टेप बताता है कि जब ट्रिस्टन एक बच्चा था तब मुझे लगता था कि वो कभी भी बूढ़ा होकर नहीं मरेगा, क्योंकि वो बहुत ही वाइल्ड और साहसी था। पर हुआ उसके विपरीत। जो लोग उससे सबसे ज़्यादा चाहते थे वही लोग उसके पहले मर गए। फिर हमें सबकी ग्रेवयार्ड दिखाई जाती है और फिर बताया जाता है कि ट्रिस्टन उन्नीस में जंगल में एक भालू से लड़ते हुए मारा जाता है और फिर इसी पर फिल्म खत्म होती है।